हेलो स्टुडेंट्स वेलकम बैक तो माई चैनल विशाल गुपता आपका टीचर कैसे हुआ आप सब स्टुडेंट्स इस वीडियो में मैं आपको चैप्टर 13 का जो मार्केट इकली बिर्म अंडर पर्फेक्ट कंपिटीशन है उसको कॉंटिन्यू कराने जा रहा हूं क्लास 11 को तो स्टुडेंट्स इसमें जो हम टॉपिक डिसकस करेंगे वह टॉपिक है शिफ्ट मतलब चेंज इन डिमांड अंड मार्केट इकली बिर्म बचो इसकी पिछली वीडियो में मैंने इसका पिछला पॉर्शन डाल दिया था और मैंने आपको बताया था कि यह मैं टॉप इनक्रीस इन डेमांड यह दूसरा थेजopic इन 20 की बाथ करेंगे दिनाद कर कर चली जाएगे शिफ्ट डॉइजागी इसमें इन- Heil Elis प्राइस भी बढ़ जाता है ठीक है तो यहां इसको मैं इसको मैं बताता हूं कि मैंने कैसे डाइगरम बनाई है हाव नियू इक्लिबियम स्टॉक वें डिमांड कव शेफ्स तु दा राइट मींस दिमांड इस ग्रेटर देन सप्लाई ढूस करते हैं अगे बात करते हैं की बचँऑ होग इता है दिमांड कि तरुष्ण हैoriented Pixar circular 2016 हमारे पास equilibrium पहले यहां यह demand है original demand यह supply और इस particular price पे हमारा यह equilibrium का point है बचो जैसे यह demand कम होती है तो उसे क्या होता है price भी fall कर जाएगा जब price fall करेगा तो demand बर जाएगी और वह अपने आप संगर्श करके demand और supply एक दूसरे को meet करेंगे जिस point पे वह हमारा नया equilibrium point हो जाएगा तो चलो अब इसकी construction को पढ़ते है students तो यहां पहले ही आ रहा है when demand curve shifts to the left students when demand curve shifts to the left it shows decrease in demand and second consequently price will fall number three quantity demanded tends to decrease and quantity supplies tends to decrease okay और यह process चलता रहेगा till such a price is reached where demand is equal to s occurs at e1 ठीक है जी बचो जब आपकी demand lower हो जाएगी तो आपका price भी क्या हो जाएगा बचो price क्या हो जाएगा लोर हो जाएगा naturally जब price low होगा तो demand फिर उपर चली जाएगी क्योंकि supply तो price के कम होने से नीचे आई गई थी ठीक है ना जी और वह इस संगर्ष में वह अपना नया equilibrium point डूण लेगा नया demand supply के साथ और that price will be known as new equilibrium price और वह यहां पर आके struck करेगा ठीक है students तो बचो यह question आप अपनी notebook पे उतार लीजिए और मैं आपको इसी तरीके से यह topic wise यह question कराता जाओंगा अब अगले topic के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो देखना ना भूले विशिंग यू गुड़ लख